तो आज हम जिस कीमती सिक्के की बात करने वाले हैं, वो सिक्का हमें कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। सिक्के को देखते हैं अगर ओवर साइड से तो एक नॉर्मल सिक्का देखने को मिलता है, जिसमें ऊपर में अशोक स्तंभ, उसके नीचे सत्यमेव जयते और नीचे डिनोमिनेशन फाइव।
एक साइड भारत हिंदी में तो दूसरी साइड इंडिया इंग्लिश में।
और इस सिक्के की एज की बात करें तो ये एक रेडी एज का सिक्का है, लेकिन इस सिक्के को हम लोग देखते हैं रिवर साइड से तो कुछ इस तरह से देखने को मिलता है, जिसके अंदर एक साइड में हिंदी में लिखा हुआ है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हिंदी में, तो दूसरी साइड में इंग्लिश में लिखा हुआ है comptroller auditor general of India, और बीच में आपको एक तराजू का चिन्ह बना हुआ है और उसके नीचे कुछ इसके जो यंत्र जो पड़े हुए हैं वो दिखाई देते हैं, और ऊपर में अशोक स्तंभ बना हुआ है और उसके नीचे सत्यमेव जयते देखने को मिलता है, और दोनों साइड में दो बालियों के निशान, ये पूरे चिन्ह और अशोक स्तंभ के चिन्ह को दोनों को एक साथ कवर करके रखा हुआ है। और बीच में आप नीचे देखते हैं तो 1860 से 2010 लिखा हुआ है, जो कि इस सिक्के को जारी करने का रीजन होता है। मतलब ये सिक्का 1860 से 2010 में ये जो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को 200 साल हो जाते हैं, उसको यादगार बनाने के लिए 2010 में इस सिक्के को इश्यू किया जाता है। लेकिन ये सिक्का सर्कुलेशन में आता है 2012 में, और इसी वजह से कोलकाता मिंट का सिक्के में देखने को मिलती है एक डाई वैरायटी, क्योंकि ये जो सिक्का आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये एक नॉर्मल सिक्का होता है और ये एक कीमती सिक्का नहीं होता है, लेकिन जो डाई वैरायटी सिक्का होता है वो सिक्का कीमती सिक्का माना जाता है। तो उस सिक्के के बारे में हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में। कोलकाता मिंट का वो सिक्का आप कैसे वेरीफाई करेंगे और उस सिक्के के आपको कीमत क्या मिलेगी, उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में आगे जानेंगे।
तो मैं इस वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर दबा लें। दोस्तों आप जैसे कि देख रहे हैं, हमने पहले जिस सिक्के के बारे में बात की और जिस सिक्के से जाना वो है दो नंबर पे पड़ा हुआ सिक्का, मतलब ये एक नॉर्मल सिक्का है, और नंबर एक पे जो सिक्का पड़ा हुआ है ये एक रेयर सिक्का है, मतलब ये एक डाई वैरायटी कॉइन है। कोलकाता मिंट से डाई वैरायटी कॉइन आपको देखने को मिलती है, ये पहले ही मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। कोलकाता मिंट मतलब जिसका कोई भी मिंट मार्क नहीं होता है। और जो दो नंबर पे जो सिक्का पड़ा हुआ है ये नॉर्मल सिक्का है, ये एक कॉमन की कैटेगरी में आता है, मतलब ये रेयर सिक्का नहीं है, लेकिन एक नंबर पे पड़ा हुआ सिक्का रेयर है। सिक्का पहचानने के लिए बहुत ही आसान है, अगर आप इस वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो आपको ये चीज़ बड़ी आसानी के साथ में समझ में आ जाएगी, क्योंकि जो नंबर एक पे जो सिक्का पड़ा हुआ है उसका अशोक स्तंभ आपको छोटा नजर आ रहा होगा, और नंबर दो पे जो सिक्का पड़ा हुआ है उसका अशोक स्तंभ थोड़ा बड़ा है और उसका जो
डिनोमिनेशन है वो भी अशोक स्तंभ से थोड़ा सा कम दूरी पे है, मतलब ये दोनों के बीच में जगह कम है। लेकिन थोड़ा सा और ध्यान से देखते हैं इन दोनों ही सिक्कों को तो आपको और भी इस अशोक स्तंभ के अंदर बहुत कुछ देखने को मिलेगा। जैसे कि नंबर एक का जो अशोक स्तंभ है उसके कान के ऊपर कान बने हुए हैं, मतलब सर पे दो कान लगे हुए हैं। लेकिन जो नंबर दो का अशोक स्तंभ आप देख रहे हैं इसके ऊपर आपको कान नजर नहीं आएँगे। उसके साथ में ही अगर हम लोग देखते हैं जो इंडिया नाम लिखा हुआ है तो इसके अंदर आपको दोनों ही सिक्कों के अंदर जो नाम लिखा हुआ है भारत इंडिया, ये दोनों ही अलग-अलग देखने को मिलते हैं। जो नॉर्मल सिक्का है इसके अंदर आपको फैटली नजर आएँगे, मतलब एकदम मोटे-मोटे नजर आते हैं। लेकिन जो डाइवरेटिज कॉइन है, जो रेयर सिक्का है, वो नंबर एक पे पड़ा हुआ आपको दिखाई दे रहा है। इसके अंदर आपको इंडिया नाम है वो एकदम उजला, एकदम क्लीन नजर आता है और पतला नजर आ रहा है। और जो अशोक स्तंभ को आप देखते हैं ये नाम से मैच करके, तो जो डी और आई है ये दोनों डी के एकदम बरोबर में अशोक स्तंभ है। कि नंबर दो पे पड़ा हुआ नॉर्मल कॉइन में आपको डी आधा अशोक स्तंभ में नजर आती है, लेकिन जो नंबर एक पे जो डी है वो आपको अशोक स्तंभ के एकदम नीचे की धार को मतलब मैच करती हुई नजर आ रही है। तो आप इस तरह से एक कोलकाता मिंट के डाइवरेटिज कॉइन को वेरीफाई कर सकते हैं। और अगर आपके पास में ये कोलकाता मिंट का डाइवरेटिज कॉइन होता है तो इस कॉइन की कीमत आपको मिल सकती है पूरी तीन सौ रुपये तक यूएनसी कंडीशन में। और ये कलेक्टिबल सिक्का है। वैसे तो ये सिक्के भी बहुत ज़्यादा मात्रा में जारी किए गए हैं, लेकिन इन सिक्कों की कीमत धीरे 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 बढ़ रही है और ऐसे सिक्के आप कलेक्शन में शामिल कर सकते हैं। ऐसे सिक्के तुरंत सेल नहीं होते हैं, लेकिन एक कलेक्शन करने के लिए एक अच्छा सिक्का माना जाता है। और बाकी जो कॉमन सर्कुलेशन के सिक्के हैं जो नंबर दो पे देख रहे हैं, ये सिक्के आते हैं कॉमन की कैटेगरी में। इन सिक्कों की कीमत दो पाँच रुपए से ज़्यादा नहीं है। तो आपको समझ में आ गई होगी इन सिक्कों के अंदर आपको कौन सा सिक्का कलेक्शन के लिए निकालना है। अगर आपके पास में कोलकाता मिंट का डाइवराइटीज कॉइन होता है तो ये सिक्के आप मेरे को भी यूएनसी कंडीशन में होते हैं तो सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, उम्मीद करूंगा। अगर आप लोग भी एक अच्छा कलेक्शन करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक पूरा जरूर देखें, क्योंकि आगे मैं इस सिक्के के बारे में पूरी फिजिकली डिटेल के बारे में बताने वाला हूं। इस सिक्के का वेट है छः ग्राम और सिक्के की साइज है तेईस एम एम, सिक्के का थिकनेस है वन पॉइंट नाइन एम एम और एज की बात करें तो ये सिक्का रेडी एज के साथ में जारी किया गया है। और अगर मिंट की बात करें तो ये सिक्का भारत के चारों ही मिंटों में जारी किया गया है, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद और नोएडा। अगर मिंट मार्क की बात करें तो कोलकाता का कोई मिंट मार्क नहीं होता है, हैदराबाद का स्टार मिंट मार्क होता है और नोएडा का डॉट मिंट मार्क होता है।
और मुंबई मिंट के सिक्के पे आपको देखने को मिलेगा एक डायमंड का मिंट मार्क। इन सिक्कों का मेटल कंपोजिशन है निकल ब्रास, मतलब निकल ब्रास मेटल के अंदर इन सिक्कों को जारी किया गया है। और जो डायवर्टी वन का जो सिक्का है, ये सिक्का आप मेरे को सेल कर सकते हैं। सेल करने के लिए Nandu Jat आर जे तेईस इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप मुझे आपके पास में रखे हुए सिक्के का वीडियो बना के शेयर कर सकते हैं। और आप अपने एक यूएनसी कंडीशन का सिक्का होता है तो वो सिक्का आप मेरे को सेल कर सकते हैं, क्योंकि सभी सिक्के सेल नहीं होते हैं। अच्छी कंडीशन का सिक्का आप अपने कलेक्शन में भी शामिल कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। और अगर आपको समझ में आ गया है तो आप इस वीडियो को सबसे पहले एक लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर दबा लें, ताकि आने वाली दूसरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर मैं आपको एक के बाद एक अच्छी अच्छी जानकारी देते रहता हूं और मेरे कलेक्शन के लिए सिक्के खरीदते रहता हूं।